हेलो एवरीवन। सो कई स्टूडेंट्स की डिमांड थी कि सर Maxima और MInima के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करा दिए जाएं ताकि एग्जाम्स में काफ़ी हेल्प मिल सके। ठीक है, तो मैंने कुछ क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, कुछ क्वेश्चंस आपके लिए भी सेलेक्ट किए हैं। ठीक है, आप इन क्वेश्चंस की पीडीएफ हमारी वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। और कोई हेल्प आपको चाहिए हो तो आप मुझसे कमेंट के थ्रू या मैसेज के थ्रू बता सकते हैं। इस वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको मुझे आपको मेरा नंबर मिल जाएगा। ये मेरा फेसबुक का एड्रेस है। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। क्वेश्चन शुरू करें उससे पहले हमें कुछ फार्मूलों की रिक्वायरमेंट पड़े जो बहुत ही बेसिक से फार्मूले हैं। ठीक है, पहले हम एरिया कवर करते हैं, फिर हम वॉल्यूम कवर करेंगे। तो पहला पार्ट है हमारा एरिया। तो एरिया किसका पूछ रहे हैं? क्यूब। क्यूब का सरफेस एरिया। अब एक सरफेस हमारी ये बन गई, इसे हम सिंपल सी सरफेस बनाए, ये स्क्वायर है। क्यूब बेसिकली हर साइड सेम होती है, तो ये थोड़ा सा ऐसे पर दिख रहा है, ये आप स्क्वायर समझ लीजिए। तो ये ए साइड है, ये ए साइड है, तो इस फेस का एरिया कितना हो गया? ए स्क्वायर। ऐसे ही टोटल कितने फेस बनते हैं इसमें, अगर हम ध्यान से देखें तो हमारे टोटल छः फेस बनते हैं। तो एक फेस का एरिया, ये हमारा क्यूब बन गया। तो यहाँ पे हमारा एक ये फेस दिख रहा है, एक ये फेस दिख रहा है फ्रंट पे, एक ये फेस दिख रहा है, एक ये फेस है, एक ये फेस है, एक ये दो, और ये पीछे वाला तीन, और ये चार, और ये पाँच, और ये छः। ठीक है, तो टोटल छः फेसेस होते हैं। हर फेस का एरिया हमें निकालना होता है। तो सरफेस एरिया बेसिकली दो तरीके से होता है, एक टोटल सरफेस एरिया, एक कर्व्ड सरफेस एरिया। इसमें कर्व्ड का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता है, इसलिए हम सिर्फ टोटल सरफेस एरिया निकालता है। स्फीयर स्फीयर और सर्कल में डिफरेंस समझ लीजिए। सर्कल हमारा टू डी फिगर है, ठीक है, जैसे हमने मान लिया छल्ला बनाया हुआ है, या हमने कह दिया एक प्लेन पे सर्कल बनाया हुआ है, लेकिन अगर इसी को हम जेड एक्सिस में भी बाहर निकाल दें तो ये बैलून बन जाएगा, बॉल बन जाएगा। बॉल एक स्फीयर है, तो ये उसका होता है। ये pi r square, four pi r square, r is the radius, perimeter of circle into height. अब सिलेंडर का कैसे याद रखना है? सिलेंडर का याद रखने का तरीका क्या है देख लीजिए। इसका सरफेस एरिया पूछा है। अब सरफेस एरिया यहाँ पे दो तरीके से हो जाएगा, एक हो जाएगा कर्व्ड सरफेस एरिया। तो ये जो हमारा है पहला वाला जो पार्ट दे रखा है इन्होंने, ये दे रखा है कर्व्ड सरफेस एरिया।
कर्व्ड सरफेस एरिया और ये है टोटल। आप मेंशन कर लीजिएगा अलग अलग, मैंने एक ही में लिख रखा है। कर्व्ड सरफेस एरिया को याद रखने का तरीका क्या है कि आप ये देखिए कितने सर्कल हमने एक के ऊपर एक रखे हैं, तो ये हमें पार्ट मिला हुआ है। सिलेंडर सिलेंडर ऐसे ही होता है, लेकिन एक सर्कल का सरफेस एरिया कितना होता है, पेरीमीटर कितना हो जाएगा, ये ये इतना पार्ट है ये रिंग वाला, क्योंकि इसमें तो ये साइड वाला कर्व्ड सरफेस एरिया लेना है, तो इतनी ऐसा लग रहा है हमने कई सारी रिंग्स रखी हुई हैं, एक रिंग, दो रिंग, तीन, ऐसे ऐसे सारी रिंग्स रखी तब जाके ये बना हुआ है। आप इमेजिन कर सकते हैं एक रिंग का पेरीमीटर कितना होता है, टू पाई are. और ऐसे ही कितनी हाइट तक रख दी हमने, एच हाइट तक। इस आर रिंग के छल्ले को मैंने एच हाइट तक रख दी, तो एक कर्व्ड सरफेस एरिया हो गया। टोटल सरफेस क्या हुआ कि टोटल सरफेस एरिया में मैंने ऊपर और नीचे वाले पार्ट को बंद करने के लिए सर्कल की चादर यूज की है ना, तो इस सर्कल का एरिया प्लस इस सर्कल का एरिया, तो ये तो हो जाएगा टू पाई are square और ये प्लस, तो ये हमारा कर्व्ड सरफेस एरिया आ जाएगा प्लस इंटू एच। ये वाला पार्ट जो नीचे दे रखा है, जो मैंने ऊपर लिख दिया, ये वो वाला पार्ट है। पहले सरफेस एरिया हमने निकाला, कर्व्ड सरफेस एरिया, जैसे ये निकाला था, ठीक है, ठीक। तो कर्व्ड सरफेस एरिया कितना आया था, two pi R into H plus दोनों सर्कल्स के दोनों एंड को बंद करने के लिए हमें दो सर्कल चाहिए, तो two pi R square. I hope इतना क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब कोन, कोन की बात कर लें तो कोन का क्या होता है, कोन हमारा थोड़ा टेंट नुमा, टेंट आपने देखा होगा कई जगह लगे होते हैं, तो उन्हीं का फिगर दिखता है, ठीक है, जिसमें हाइट भी होती है, रेडियस भी होती है सिलेंडर की तरह, लेकिन इसमें एक एक्स्ट्रा चीज होती है जिसको हम स्लैंट हाइट बोलते हैं, ये। और इसकी वैल्यू होती कितनी है, R square plus H square. यानी अगर आपको रेडियस और हाइट पता है तो आप स्लैंट हाइट निकाल सकते हैं।
तो वो कुछ एक्स्ट्रा एलिमेंट नहीं होता है, लेकिन हाँ उसको निकालते कैसे ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ पे भी दो चीज़ें हो जाएंगी, एक कर्व्ड सरफेस एरिया, ये कर्व्ड नुमा जो पार्ट बना हुआ है ऐसा कितना है, तो pi r square pi r L, ये इसका कर्व्ड सरफेस एरिया हो जाता है। और टोटल सरफेस एरिया अगर आप पूछते हैं तो पाई आर एल तो रहेगा ही रहेगा, प्लस यहाँ सिर्फ एक सर्कल की ज़रूरत पड़ती है जो इसको बंद करता है, वो नीचे वाला है, ऊपर कोई सर्कल नहीं है, तो पाई आर स्क्वायर, या बुक्स में जिसे लिखा होता है pi r L plus r, ये हो जाता है। ठीक है, तो ये हो गया सरफेस एरिया। अब आ जाते हैं हम वॉल्यूम के बारे में। वॉल्यूम क्या हो जाता है, क्यूब का वॉल्यूम कितना आएगा, क्यूब हमारा ऐसा फिगर होता है, ठीक है, लेंथ ब्रीथ इनटू हाइट। अब सारी लेंथ जैसे रेक्टेंगल वैसे ये सब लेंथ ब्रीथ जनरल हमारा फार्मूला जो होता है ये होता है लेंथ ब्रीथ इनटू हाइट। अब दोनों तीनों सेम है इसमें, तो इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी, साइड का क्यूब। स्फेयर, स्फेयर का कितना आता है, four by three pi r cube. Cylinder का कितना आता है, सिलेंडर का होता है pi r square into h, इसका कितना आता है one by three pi r square into h. याद रखने का तरीका क्या है, हम सीधा स्टार्ट करेंगे सिलेंडर से। सिलेंडर का आप याद रखिए, बाकी सारी चीज़ें हम याद कर लेंगे। जैसे मान लिया ये सिलेंडर है, एक सर्कल का एरिया कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, यही तो होता है लेंथ ब्रीथ इंटू एच। तो नीचे का इसका एरिया निकालते हैं लेंथ इंटू ब्रीथ और हाइट से मल्टीप्लाई करा देते हैं तो पूरा रेक्टेंगल ये निकल आता है। तो सेम कॉन्सेप्ट यहाँ पे भी लगता है, pi r square into h, pi r square ये सर्कल का हो गया, और ये कितनी हाइट तक ऐसे सर्कल रखे हमने, देखो एक सर्कल है, इसके ऊपर दूसरा सर्कल है, इसके ऊपर तीसरा सर्कल है, ऐसे ऐसे हमने सारे सर्कल बना रखे। अब इसी से हम कोन का बनाते हैं। याद रख, देखो ये प्रैक्टिकली नहीं होता है, लेकिन हाँ हम इसको याद रखने के लिए ऐसा कर लेते हैं। इसके हमने तीन पार्ट कर दिए। अब इसका प्रैक्टिकली प्रूवमेंट सोचिए तो वो नहीं मिलेगा, वन टू थ्री, तो हर एक पार्ट का इक्वल तीन पार्ट किए, तो एक पार्ट का एरिया इतना है, तो टोटल एरिया इतना था, तो एक पार्ट का एरिया कितना आ जाएगा, one by three pi r square h. ठीक है, तो कोन का हमने याद कर लिया one by three pi r square h, ये सिलेंडर का वन थर्ड होता है।
आप सिलेंडर याद करिए, सिलेंडर का वॉल्यूम कितना होता है, उसका हम अगर तीन इक्वल पार्ट डिवाइड करते हैं तो हमें कोन मिल जाता है। ऐसे देखिए ये वाला पार्ट, ठीक है, I hope इतना समझ में आ रहा होगा। तो सिलेंडर का होता है, सर्कल से हमने रखते चले गए एच हाइट तक, एच हाइट तक आर रेडियस के सिलेंडर सर्कल रखते चले गए, तो हमारा ये बन गया। और अगर हम इन्हीं चार कोन, चार right circular cone, right circular cone ऐसे होता है, ऐसे कोन बनेगी ऐसे टाइप में, ये दिख रहा है अभी, ये कोन यहाँ का एंगल राइट एंगल है। तो ऐसे अगर हम चार ऐड कर देंगे, ये देखिए ऐसे ऐसे ऐसे, तो हमारे पास क्या बन जाएगा, पूरा स्फीयर बन जाएगा, ठीक है। तो इमेजिन कर लीजिए यहाँ पे one by three pi r square into h, ऐसे हमने कितने रख दिए, चार रखे हुए हैं। और यहाँ हाइट का कोई कॉन्सेप्ट नहीं होता, हाइट भी रेडियस बन जाएगी, तो वैल्यू कितनी आ जाती है स्फीयर में, कितना आ जाएगा, वन बाई थ्री था ही था, ऐसे चार हमने रखे हैं तो वैल्यू हो गई four by three pi r square तो था ही था, एच का भी कॉन्सेप्ट नहीं रहता है, एच भी आर बन जाएगा, तो ये वॉल्यूम आ जाता है स्फीयर का, ठीक है। इतना क्लियर होता है। तो और ये बेसिक चीज़ है, आपको क्लास एट्थ। तो इस टाइप के क्वेश्चन में मेनली आपको करना क्या होता है, ठीक है, पहली बात तो आपको फिगर बनाना पड़ेगा, आपको किसी ना किसी फॉर्म में फिगर की ज़रूरत पड़ेगी, पहली चीज़ है। आपको area, volume, surface area, total surface area, ठीक है, ये फॉर्मूले पता होने चाहिए, ठीक। आपको Maxima Minima का कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, ठीक है। Maxima Minima में करते क्या है कि पहले हम d y by d x निकालते हैं, ठीक है, इसको ज़ीरो रखते हैं, इससे हम क्रिटिकल पॉइंट्स निकालते हैं। ये सारा हल्का सा रिवीजन हम दिए दे रहे हैं। पहले हमने d y by d x निकाला, ठीक है, क्रिटिकल पॉइंट्स निकाले, उसको ज़ीरो रख के उन पॉइंट्स पे हम चेक करते हैं किस पे Maxima मिलेगा किस पे Minima, उसके लिए हम डबल डेरिवेटिव निकालते हैं, और वो दो साइन देता है, या तो पॉजिटिव आएगा इन क्रिटिकल पॉइंट्स पे, या तो वो पॉजिटिव आएगा या निगेटिव आएगा। पॉजिटिव आएगा मतलब है Minima, और निगेटिव आएगा मतलब है Maxima, मतलब मैक्सिमम वैल्यू देगा, और पॉजिटिव आ रही है तो मिनिमम वैल्यू देता है। चलिए ये कॉन्सेप्ट हो गया। इतनी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए तभी आप ये क्वेश्चन लगा सकते हैं, ठीक है। तो आपको फिगर बनाना आना चाहिए। फिगर तो बहुत इजीली बना सकते हैं, सर्कल जो भी बताता है, जो भी क्वेश्चन बताता है उसका फिगर बनाना आना चाहिए। एरिया हो गया, ये सब चीज़ें आपको आनी चाहिए, उसके बाद ही आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं। जैसे चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। आप, आपने लगा लिया होगा तो अच्छी बात है, नहीं लगाया था तो हम इसको अब ट्राई करते हैं। इन्होंने क्या कहा है कि show that the volume of the greatest cylinder which can be inscribed in a cone of height h। ठीक है, ग्रेटेस्ट सिलेंडर, पहले एक कोन है जो फिक्स फिगर है, इसी के अंदर हमें सिलेंडर बनाना है। तो पहले हम बड़ा फिगर बनाते हैं, ठीक है। ये हमारा हो गया कोन, जिसकी उन्होंने कुछ चीज़ें दे रखी हैं, which can be inscribed in a cone of height h। इसकी हाइट दे रखी है स्मॉल एच। यहाँ पे नोटेशन जैसे हैं वैसे यूज़ करने हैं। तो अगर ये स्मॉल में दे रखी है तो हमने इसकी रेडियस भी क्या ले ली, स्मॉल में, तो सारी चीज़ें स्मॉल में हो जाएंगी। ये कोन की है। इसके अंदर कह रहे हैं कि जो सिलेंडर बना रहे हो आप उसका वॉल्यूम मैक्सिमम रखना है, ऐसा सिलेंडर आपको बनाना है इसको काट के, ठीक है। तो हमने ये बना दिया, इतना ही बन सकता है, और या और वॉल्यूम एडजस्ट करना है आपको। हमने एक रफली आइडिया लिया है फिगर बनाने के लिए, बाकी मैक्सिमम वॉल्यूम करना है तो हम इसकी हाइट बढ़ा सकते हैं, रेडियस कम कर सकते हैं, या रेडियस बढ़ा सकते हैं, हाइट कम कर सकते हैं। तो ये दोनों वेरी करेंगे, फिक्स नहीं है अभी, ठीक है। ये आपकी हाइट थी, इतनी सिर्फ हाइट आपके सिलेंडर की है, इसको हम कैपिटल एच लिए ले रहे हैं, और ये वाली रेडियस आपकी इसकी है जिसको हम कैपिटल आर लिए ले रहे हैं। और हमें वॉल्यूम किसका मैक्सिमाइज करना है, आप ये चीज़ ध्यान रखो, वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर, सिलेंडर का वॉल्यूम मैक्सिमाइज करना है। तो यहाँ पे जो हम फॉर्मूला लिखेंगे जिसको मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है वो क्वेश्चन में दिया होगा, maximum volume, maximum area, maximum surface area, ठीक है। तो हम उसी का फॉर्मूला लिखते हैं। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर कितना होता है बता रखा है कि हम नीचे सर्कल का एरिया निकालते हैं तो वो हो जाएगा पाई आर स्क्वायर, और एच हाइट तक हमको इनको रखना है।
तो ये इनका वॉल्यूम आ गया। अब इसमें देख रहे हैं कि हमें पास दो वेरिएबल है, भाई हम रेडियस भी कम कर सकते हैं, हमें अभी फिक्स काटा थोड़े नहीं है, हमें सिलेंडर काटना है और ऐसा काटना है कि उसका वॉल्यूम मैक्सिमम रहे, ठीक है। तो यहाँ वॉल्यूम मैक्सिमम रखने के लिए हम उसकी रेडियस को भी एडजस्ट कर सकते हैं और हाइट को भी एडजस्ट कर सकते हैं। अब हम पढ़ रहे हैं डिफरेंशिएशन, भाई एप्लीकेशन ऑफ डिफरेंशिएशन है। तो इस केस में होता क्या है कि हमें एक ही वेरिएबल रखना पड़ेगा जिसके रिस्पेक्ट में हम इसको डिफरेंशिएट कर सकें। आप बात को समझिए, हम यहाँ पे दो वेरिएबल नहीं रख सकते, अदरवाइज वो पार्शियल डिफरेंशिएशन हो जाएगा जो आपके सिलेबस में नहीं है। वो सिलेबस में आएगा ग्रेजुएशन में कि हम दो वेरिएबल में डिफरेंशिएट करते हैं, तीन मोर देन वन वेरिएबल में करते हैं, वो अलग पार्ट है। आप इतना समझिए कि अगर हम सिलेंडर काट रहे हैं इसमें और इसका वॉल्यूम हमें मैक्सिमाइज करना है, ठीक है। आप ट्रायल ले लीजिए, पहले हमने इतना काटा, फिर हाइट बढ़ा के काटा, कभी रेडियस छोटी करके काटी। तो यहाँ पे दोनों वेरिएबल है, रेडियस भी और हाइट भी, लेकिन कोन की हाइट फिक्स है, ये फिक्स है और ये भी फिक्स है, ठीक है, ये दोनों फिक्स है, लेकिन ये दोनों फिक्स नहीं है। तो हमें दो वेरिएबल नहीं रखने, कोई भी एक चीज़ आपको हटानी पड़ेगी और उसको ऐसे रिलेशन से हटाना पड़ेगा कि दूसरा वेरिएबल आ जाए, कोई तीसरा वेरिएबल नहीं लाना है, ठीक है। तो अब हम देखते हैं क्या रिलेशन बना सकते हैं इसमें। इन्होंने सेमी वर्टिकल एंगल दे रखा है, ये अल्फा, इन्होंने ये भी दे रखा है, इसका यूज़ करना पड़ेगा। ये तो डायरेक्ट डायरेक्ट हमें पता चल रहा है, ये वैल्यू हमारी कैपिटल आर है, ये अल्फा दे रखा है। अगर हम ये निकाल लें, ये माने ले रहे हैं ये ओ है, ये ए है और ये बी है, तो ट्रायंगल ओ ए बी आपको दिख रहा है, ये इतना राइट एंगल ट्रायंगल, इसको हम इधर बना देते हैं ऐसे, ये पार्ट, ये ओ है, इसके ओ के सामने ए है जहाँ पर ये नाइन्टी डिग्री एंगल बन रहा है, ये ए है और ये बी है। ये पार्ट से हमें कोई मतलब नहीं है, हमें ये वाला पार्ट देखना है, ये ये ओ ए है और ये हमारा कितना पार्ट है, ये कैपिटल आर है, ठीक है। तो हमें पता चल रहा है कि कैपिटल एच की जो वैल्यू है वो स्मॉल एच की जो वैल्यू है वो capital H plus O A से मिलके बनी। आप देख सकते हैं ये पूरा स्मॉल एच है, इसमें इतना पार्ट हमारा कैपिटल एच है, उसके ऊपर वाला पार्ट ओ ए है। यहाँ से जहाँ से राइट एंगल ट्रायंगल बन रहा है, यहाँ से इतना पार्ट हमारा कैपिटल एच रहेगा भाई, वो सिलेंडर की हाइट है, और ये ओ ए है जिसको हमें कैलकुलेट करना है राइट एंगल ट्रायंगल से। तो इस ट्रायंगल में अगर हम tan alpha निकालें, ये अल्फा है, तो टेन अल्फा क्या होता है, परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर है आर और ओ ए, तो ओ ए की वैल्यू कितनी आ गई, ओ ए की वैल्यू आ रही है आर कॉट अल्फा, आप देख सकते हैं। तो ये ओ ए आ गया। और यहाँ पे हमें आर और एच में से कोई एक चीज़ निकालनी है, तो कैपिटल एच हमारा आ जा रहा है फिक्स के टर्म में, एच एक फिक्स है, कांस्टेंट है, और हम कांस्टेंट को डिफ्रेंशिएट नहीं करते। बेसिकली ये क्यों कर रहे हैं, ताकि हम एक वेरिएबल निकाल सके, बाकी नया वेरिएबल ना डाल के इन्हीं वेरिएबल्स का यूज कर सके हम। तो ओ ए की वैल्यू कितनी आ गई, माइनस का आर कॉट अल्फा, ठीक है। इतनी चीज हमारी कैलकुलेट हो गई, जिसमें ये वेरिएबल है, सिर्फ सिर्फ ये वेरिएबल है, ये भी फिक्स है और ये भी फिक्स है। भाई एंगल कोण अगर फिक्स दे रखा है तो एंगल भी फिक्स ही होगा। तो ये चीज़ अगर हम पुट कर दें जाके तो वॉल्यूम कितना आ जाएगा, वॉल्यूम आ जाएगा हमारा पाई आर स्क्वायर, एच की वैल्यू कितनी है, h minus r cot alpha, ठीक है। I hope इतना क्लियर है। तो अगर हम यहाँ पे इनको क्लियर इसका मल्टीप्लाई करा दें तो वैल्यू आएगी pi r square h minus r cube cot alpha, ठीक है। ये वॉल्यूम है। अब एक ही वेरिएबल है वो है आर, एच तो फिक्स है, पाई फिक्स है, ये वाला एच फिक्स है, ये एंगल भी फिक्स है क्योंकि कोन के पार्ट है, ठीक है। तो हम करते क्या है, इसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे किसके रिस्पेक्ट में, विद रिस्पेक्ट टू are, क्योंकि आर वेरिएबल है, एक्स वेरिएबल होता है, एक्स के रिस्पेक्ट में करते हैं, तो d v by d r, ठीक है। आप तो कुछ भी कर सकते थे, आप आर स्क्वायर की वैल्यू निकाल सकते थे इस वाले ट्रायंगल से। अगर आप ये देखें, ये पूरा वाला आप यूज़ कर सकते हैं, कोई भी अगर कोई और चीज़ दिख रही है जिसका यूज़ करके आप ये वैल्यू निकाल सकते हो तो आप वो यूज़ कर लीजिए, ठीक है। तो कोई भी एक टर्म हटाना होता है, चाहे आप एच हटाइए चाहे आर हटाइए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। इन्होंने अल्फा दे रखा था तो हम ये यूज़ कर रहे हैं, अल्फा नहीं दिया होता तो नहीं यूज़ करते, कुछ और रिलेशन दे रखा होता है तो हम हो सकता है आर हटा पाते, एच हटा पाते। यहाँ पे हम जो ईजिली हटा पा रहे थे उसको उस, उसका यूज़ करके हम एलिमिनेट कर देते हैं। अब सिंपल सी इक्वेशन है, ये Maxima Minima का कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे आपका ये फिगर और ये ज्योमेट्री वाला कॉन्सेप्ट खत्म हो जाता है। अब सिर्फ डिफ्रेंशिएशन में आपका जो भी कमांड है वो यहाँ पे अप्लाई करना। तो यहाँ पे इसको आर के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करना, तो ये वैल्यू है पाई और ये हो जाएगा टू आर एच, एच तो कांस्टेंट है, minus three r square into cot alpha is equal to zero. भाई हमें Maxima Minima के लिए हमें इसको ज़ीरो रखना होता है तो हमने इसको ज़ीरो रख दिया, पाई तो ज़ीरो नहीं हो सकता तो इसको ज़ीरो करेंगे तो वैल्यू कितनी आएगी, यहाँ से कॉमन आ जाएगा आर और वैल्यू बचेगी two h minus two h minus three r cot alpha is equal to zero. हमें पता है रेडियस भी ज़ीरो नहीं होगी भाई, ऐसा सिलेंडर हम बनाए जिसकी रेडियस जीरो तो वॉल्यूम कहाँ मैक्सिमम हो पाएगा, सिंपल सी बात है। तो ये चीज़ हम ऐसे अलग करे दे रहे हैं। तो यहाँ पे देखिए, तो यहाँ से टू एच बराबर आ रहा है थ्री are cot alpha के, तो यहाँ से आर की वैल्यू कितनी आ रही है two h by three tan alpha, ये आर आया, आर एच के टर्म्स में आया। तो ये एक ही क्रिटिकल पॉइंट आ रहा है। अब ये Maxima देगा ये Minima देगा, ये कैसे पता चलेगा? ये पता चलता है हमें डबल डेरिवेटिव से। तो आप इसका डबल डेरिवेटिव निकालेंगे, इस वाले पार्ट का फिर से डिफ्रेंशिएशन करेंगे तो d two v upon d r square की वैल्यू आ जाएगी, पाई तो कांस्टेंट था, two h minus six r cot alpha. अब आर की वैल्यू यहाँ पे रखोगे, ठीक है, तो आर की वैल्यू कितनी आ रही है आप देखो, यहाँ से अगर हम यहाँ पे वैल्यू रख दो आगे तो आर की वैल्यू थ्री फोर बचेगा, टेन कॉट कैंसिल हो जाएगा, ये वैल्यू यहाँ रखोगे तो टू बचेगा, ठीक है, टेन से टेन और कॉट इंटू करेंगे तो सब कैंसिल हो जाएगा और टू एच बचेगा। तो देखिए यहाँ पे वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाई माइनस का टू एच। तो ये कैसा आ रहा है, निगेटिव, और निगेटिव पे चीज़ें कैसी होती हैं, मैक्सिमम, तो ये Maxima देगा। ये भी चीज़ आपको दिखानी पड़ेगी, यहाँ पे मैंने ऐसे कर दिया है लेकिन ये आपको दिखानी पड़ेगी, शो करनी पड़ेगी, कंपलसरी है, क्योंकि वॉल्यूम कैसा होना चाहिए, ग्रेटेस्ट। उन्होंने क्वेश्चन में मेंशन किया है वॉल्यूम मैक्सिमम होना चाहिए, मिनिमम मेंशन होता तो प्लस आना चाहिए था। यहाँ पे हमको मैक्सिमाइज करना है तो हमें दिखाना पड़ेगा, ये इतना एक्स्ट्रा काम करना पड़ता है। अगर दो क्रिटिकल पॉइंट आते तो दोनों पे चेक करते, अभी मेरा एक ही क्रिटिकल पॉइंट था तो हमने एक ही पे चेक किया। अब हमें इतना पता चल गया कि इस वैल्यू के लिए जो वॉल्यूम है वो मैक्सिमम है, तो अब हमें वॉल्यूम निकालना है सिर्फ। और वॉल्यूम आया कितना था, ये आया था वॉल्यूम ये वॉल्यूम था ना डिफ्रेंशिएट करने से पहले, ये वॉल्यूम था, तो यहाँ पे रख देते हैं चल के, ठीक है, या आप यहाँ पे रख दीजिए आके, तो वैल्यू कितनी आ रही है, ये वैल्यू आ जाएगी, वॉल्यूम की वैल्यू आ जाएगी पाई, आर की वैल्यू यहाँ पे स्क्वायर कर दो ज़रा, तो ये वैल्यू हो जाएगी आर की value four by nine into h square, ये वैल्यू हो जाएगी tan alpha into capital H कितना आएगा, कैपिटल एच निकाल लो यहाँ से, तो यहाँ से h minus r, r cot alpha निकाल सकते हैं हम directly, r r cot alpha रख दीजिए आके, तो ये हो जाएगा two h by three, h minus two h by three, तो वैल्यू आएगी एच बाई थ्री, तो वैल्यू आएगी एच बाई थ्री, तो वॉल्यूम कितना आ जाएगा four by twenty seven pi h cube tan square alpha, जो हमें लाना था, ठीक है। I hope इतना क्लियर होगा, अगर कोई डाउट है तो आप बता सकते हैं। अब देख लीजिए क्या किया था हमने। चलिए, अगर इस इसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट हो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। चलिए दूसरा क्वेश्चन ले लेते हैं तो और क्लियर हो जाएगा। Show that the maximum volume of the cylinder which can be inscribed in a sphere of radius root five five root three centimeter is this। यानी हमें इतना वॉल्यूम भी निकालना होता है, सिर्फ मैक्सिमम मिनिमम ही नहीं, उस मैक्सिमम चीज़ को भी बताना होता है। ये फर्स्ट क्वेश्चन में भी था और यहाँ पे भी है, लेकिन यहाँ पे क्या कह रहा है कि हमें किसका वॉल्यूम मैक्सिमम करना है, मैक्सिमाइज करना है, सिलेंडर। स्फीयर से मतलब नहीं है, हमें स्फीयर गिवन है, स्फीयर हमारा मान लिया ये स्फीयर है, ठीक है, ये गिवन है, इसके अंदर हमें सिलेंडर काटना है जिसका वॉल्यूम मैक्सिमम होना चाहिए। ये हमारा सिलेंडर है, ठीक है। तो अगर हम ध्यान से देखें तो ये हाइट हो जाएगी इसकी, ये वैल्यू है इसकी हाइट, एक्चुअली ये रेडियस हो जाएगी इसकी, स्फीयर की रेडियस इतनी हो जाएगी, यहाँ से यहाँ तक ये स्फीयर की रेडियस है, ये इसकी रेडियस है, और ये हाइट का आधा हो जाएगा, तो ये एच बाई टू है, ठीक है। इतना क्लियर होना चाहिए फिगर से।
ठीक, ये पूरी हाइट हो जाएगी, तो सेंटर तो उसके मिड में बनेगा, तो ये एच बाई टू आ जाएगी आधी। इतना क्लियर है। तो चलिए उसके बाद देखते हैं, हमें रिलेशन निकालना है बेसिकली, क्योंकि सिलेंडर हमें ये वॉल्यूम देगा। सिलेंडर वॉल्यूम हमें क्या देगा, सिलेंडर का वॉल्यूम होता है pi r square into h. फिर यहाँ पे दो वेरिएबल है, हमने क्या कहा था, जब भी इस टाइप के क्वेश्चन आते हैं तो जिसका वॉल्यूम या एरिया या टोटल सरफेस एरिया मैक्सिमाइज या मिनिमाइज करना है उसका फॉर्मूला मेंशन करिए। देखिए कितने वेरिएबल हैं और हमें सिर्फ एक ही वेरिएबल रोकना होता है, बाकी हटाने होते हैं। तो इस ट्रायंगल से ये जो जो सेंटर वाला ओ ए बी, ये ट्रायंगल ओ ए बी है, आपको दिख रहा होगा। इस ट्रायंगल में अगर हम पाइथागोरस अप्लाई करते हैं तो कैपिटल आर का स्क्वायर बराबर है, कैपिटल आर का स्क्वायर बराबर है, इसमें आएगा बेस का स्क्वायर प्लस हाइट का स्क्वायर यानी परपेंडिकुलर का स्क्वायर, और हमें आर स्क्वायर डायरेक्टली चाहिए तो हम इसका कुछ नहीं करेंगे, ये एज it is रहेगा। कैपिटल आर ये इसकी रेडियस है, देखो मैंने यहाँ गलत कर दिया इसलिए ये यहाँ पे मैंने स्मॉल एच ले रखा है तो हम इसको कैपिटल एच करे दे रहे हैं, और ये रेडियस स्फीयर की है, एक्चुअली स्फीयर की रेडियस है, तो इसको आर है, इसको स्मॉल are ले रखा है हमने, तो ये स्मॉल are हो जाएगी। तो कंफ्यूज, देखो नोटेशन में कंफ्यूजन से आपके क्वेश्चन गलत हो जाएंगे, फिर आप कंफ्यूज भी रहेंगे। इसको तो चलो हम सही कर दे रहे हैं, एच स्मॉल एच, ठीक है। फिर से देख लीजिए, सर्कल की जो हाइट, ये सिलेंडर की जो हाइट थी इसका ये हाफ रहेगा। ये है सिलेंडर की रेडियस, ये स्मॉल are है सिलेंडर की रेडियस, कैपिटल आर है स्फीयर की रेडियस। तो स्फीयर की रेडियस तो फिक्स है भैया, वो वेरिएबल नहीं है, वेरिएबल ये स्मॉल are और ये कैपिटल एच वेरिएबल है। तो हमें क्या करना है ये, ठीक है, चलिए फिर से बना देते हैं। हमने ये स्फीयर लिया है, ठीक, स्फीयर के अंदर हमने ये सिलेंडर काटा है, ये ये हमारा सेंटर है, ये जो यहाँ इसको टच करेगी ये स्फीयर की रेडियस है, और ये जो रेडियस है ये स्मॉल are और ये एच बाई टू, क्योंकि ये एच बाई टू होगा, तो यहाँ पे रिलेशन कितना आ जाएगा, r square is equal to r square plus h square by four. तो स्मॉल are निकालना है हमको, तो capital R square minus h square by four, इतना क्लियर होगा, ये वैल्यू आ रही है।
ट्रायंगल ओ ए बी से। तो ये ओ है, ये ए है, ये बी है। तो वॉल्यूम ऑफ सिलेंडर कितना होता है, पाई आर स्क्वायर, इसी की रेडियस, इसी की हाइट, ठीक है। तो अब हमें दो वेरिएबल है तो हमें सिर्फ एक में रखना था, तो हमने देखा पाई इसकी वैल्यू हमें मिल गई है r square minus h square by four into h, ये वॉल्यूम आ गया। अब देखिए एक ही वेरिएबल है और हमें उसको डिफ्रेंशिएट करना है, तो डिफ्रेंशिएट कर दीजिए भैया, differentiate with respect to h, तो d v by d h आ जाएगा। वैल्यू कितनी आएगी, पाई, इसका मल्टीप्लाई करा लेते पहले, तो ये वैल्यू हो जाती pi r square h minus h cube by four. Multiply इसलिए करा, अदरवाइज आपको बाई पार्ट्स लगाना, प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ता है। तो ये वैल्यू आ जाएगी पाई। अब हमें आर, आर तो फिक्स है भाई, आर हमारी स्फीयर की रेडियस है, आर कांस्टेंट है, आर कांस्टेंट है, तो ये वैल्यू आ जाएगी r square h minus h का तो वन हो जाएगा, तो यहाँ पे वन आ जाएगा, minus <clears throat> three h square by four, ये वैल्यू आ जाएगी। For maximum minima, for maximum minima के लिए हम क्या करते हैं, d v by d h को ज़ीरो रखते हैं। तो हमने इसको ज़ीरो रख दिया, जैसे ज़ीरो रखेंगे तो वैल्यू कितनी आ जाएगी, पाई तो ज़ीरो नहीं होगा, यानी आर स्क्वायर बराबर आएगा three h square by four के। हमको एच निकालना है क्योंकि आर तो गिवन है, तो एच स्क्वायर की वैल्यू आ जाएगी four r square by three, ठीक है। तो एच की वैल्यू आएगी दो आ रही है वैसे plus minus two r by root three, लेकिन माइनस नहीं हो सकता क्योंकि हाइट है, तो हाइट एक ही आएगी two r by root three, ये हाइट आ रही। अब ये मैक्सिमम देगी या मिनिमम देगी वॉल्यूम सिलेंडर का, वो चेक करना है बस। तो उसके लिए हमें करना क्या होता है, जो d v by d h, d v by d r जो भी आता है उसका डबल डेरिवेटिव निकालना होता है और वो पॉइंट पुट करना होता है जिससे हमें प्लस या माइनस साइन मिल सके। तो यहाँ पे अगर हम डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू एच तो ये तो ज़ीरो हो जाना है क्योंकि ये तो कांस्टेंट वैल्यू है, तो पाई बचेगा बाहर है क्योंकि वो, और माइनस का सिक्स एच बाई फोर। तो हमें पता है कि ये वैल्यू अब आप प्लस वैल्यू रखोगे इसमें तो ये निगेटिव ही रहेगा, माइनस वैल्यू देगा, सो मैक्सिमम वॉल्यूम मिलेगा।
अब कितना वॉल्यूम मिलेगा ये हमें निकालना है, और कैपिटल आर की जो वैल्यू इन्होंने दे रखी है फाइव रूट थ्री पहले ही, तो कैपिटल आर हम पुट कर देंगे, लेकिन फिलहाल के लिए हम वॉल्यूम में फॉर्मूला पुट करते हैं। तो वॉल्यूम कितना है हमारा, वॉल्यूम है pi r square minus h की वैल्यू इतनी रखोगे, इसका स्क्वायर तो आएगा, यहाँ से देखो एच स्क्वायर हम बहुत इजीली निकाल सकते हैं, एच स्क्वायर बाई फोर की जो वैल्यू है वो आर स्क्वायर बाई थ्री है, तो ये वैल्यू यहाँ पुट कर दो जाके, तो r square by three into h, h की वैल्यू कितनी है two r by root three, तो ये वैल्यू आ जाएगी pi two r square by three into two r by root three, तो वैल्यू आ रही है pi upon three root three into r cube और ये फोर। तो वॉल्यूम कितना आ गया हमारा, वॉल्यूम आ रहा है, बस आर की वैल्यू रख दो, इसका क्यूब कितना हो जाएगा, आर क्यूब आ जाएगा one twenty five three root three, तो ये वैल्यू आ जाएगी फोर पाई अपॉन में थ्री रूट थ्री इंटू इसका क्यूब किया तो हमने one twenty five into three root three, three root three three root three cancel हो गया, और इसका मल्टीप्लाई कराया तो five hundred pi centimetre cube, ये आंसर आ जाएगा। ठीक है, I hope इतना क्लियर है। जिस क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो आप मेंशन कर दीजिएगा।
कह रहा है tin of side eighteen centimetre, यानी एक ऐसा चीज जिसकी साइड, एक ऐसा आप मान लीजिए ऐसा स्क्वायर है जिसकी साइड इन्होंने मेंशन कर दी है। जो चीज पढ़ते जाइए, दोबारा क्वेश्चन मत पढ़ा करिए, एक बार पढ़िए और साथ में अपना यूज करते चलिए। अठारह सेंटीमीटर साइड है इस, और ये टिन का बना हुआ, चलिए वो अलग बात है। Is to be made into a box, यानी इस सीट से हमें एक बॉक्स बनाना है <clears throat> without a top cutting, यानी हमें ऐसा स्क्वायर या ऐसा बॉक्स बनाना है, आप जैसे समझिए मिठाई का डब्बा बनाना है जिसके ऊपर की ढक्कन हमें नहीं